किसान साथियों नमस्कार, मेरा नाम प्रदीप कुमार, मैं सुल्तानपुर ज़िले के बल्दीराय ब्लाक के देवरा गांव का निवासी हूं। किसान साथियों देखिए, इस खेत में तरबूज की खेती की गई है और देखिए, ये देखिए इसके पौधे कितने बड़े हो गए हैं। तरबूज की खेती हम फरवरी महीने में कर सकते हैं। और देखिए किस तरह से, ये देखिए कितने बेहतरीन तरीके से ये इसमें तरबूज की खेती की गई है। और ये देखिए कोई थोड़ा सा पौधा छोटा है तो कोई बड़ा है। अभी इसमें ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन पत्तियां ही दिखाई दे रही हैं। इसमें इधर आधे खेत में तरबूज बोया गया है और उधर आधे खेत में खीरा बोया गया है। तो खीरा और तरबूज की खेती करके हम बहुत ही अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। देखिए, ये देखिए यहाँ पर तरबूज बोया गया है और उधर साइड उधर खीरा बोया गया है। और ये देखिए आपको हम दिखाते चलते हैं, देखिए किस तरह से ये इसके पौधे दिखाई दे रहे हैं। और ये नालियाँ बनी हुई हैं, इसे बेड पर पन्नी डाल करके बिछा करके इसमें बोया गया है। देखिए किस तरह से आपको दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए। अब उधर हम चलते हैं, आपको खीरा जो बोया गया है उसको दिखाते हैं। ये देखिए, ये खीरा का पौधा है, देखिए ये कितना स्वस्थ है। ये देखिए यहाँ पर ये खीरा और तरबूज दोनों को एक ही साथ बोया गया था। ये देखिए दो दो तीन तीन पत्तियां आ चुकी हैं। और यदि दस रुपये पंद्रह रुपये केजी भी बिकता है तो बहुत ही अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। देखिए ये पौधा है, ये देखिए खीरे की खेती करके, जबकि ये खीरा कम से कम बीस से पच्चीस रुपये केजी के भाव से बिकेगा, उस समय ये तैयार हो जाएगा। इस प्रकार किसान साथियों, यदि हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।